अंचन कुमार जी स्वागत है आपका नमस्कार मैं नमस्कार सर मैं हमको ACIDITY का प्रोब्लम है ACIDITY की प्रोब्लम कब से है मैं इज़ा हमें एक वर से है ACIDITY की प्रोब्लम आपके उम्र कितनी है 49 शाल, 39 यह जे यह रोग आने का की उम्र है यहां हमारा चार पांच रोग आते हैं जिसमें ACIDITY कब्स पवासीर कॉलिस्टॉल हार्ट प्रोब्लम कून का गाड़ा होना यह सब रोग थाईराइड दिल का प्रोब्लम डाइबटीज इस अब आने शुरू हो जाते हैं और इनमेंसे एक रोग आता जरूर है हर इनसान को एक नसका मेरा है जो घर घर तक पहुंच रहा है और बड़ा फाइदा लोगों को है वो यह है के सौफ, सौट, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी ये च्छे चीजे मेती का दाना ले एक बार और बोलता हूँ सौफ सौट जीरा अजवाइद धनिया मेती का दाना सौ सो ग्राम लेके घर में पॉर्डर बनाके रखा करें और एक आता है नमक जैतून ये बड़े जो घर है और सब परिवार हैं उनमें तो रहता ही है अब एक चुटकी नमक जैतून लें ये एक ऐसा नमक है जो सौट में अमकी नहीं होता ये आप दो गिलास पानी में डालें इस पानी के साथ ये जो पॉडर च्छे चीजों का बनाया है ये खा कर ये पानी पी लें दो गिलास पानी जो नमक जैतून मिला हुआ पानी बस खाने से पहले ले लें बाद में ले लें दिन में एक बार या दो बार ये दस बारा रो को कंट्रोल करता है एसिडिटी, कब्स, बावासी, इन्फेक्शन, वरम, सूजन लीवर की सूजन, लीवर बढ़ जाता है लीवर बढ़ा हो गया, लीवर हुनी बनाता है लीवर की सफाई, किड्नी के लिए बहुत अच्छा है और इसकीन के लिए बहुत अच्छा है इसकीन की कोई बीमारी हो, खुजली हो, सुराइसिस हो दाने निकलते हैं, महा से निकलते हैं ये 10-12 रोग में काम करता है आप, इसे इस्तमाल कर सकते हैं दिल्ली से हैं, विरेंदर जी, स्वागत है आपका आजी, गुरु जी, नमस्कार जाहिए, स्वागत है विरेंदर जी गुरु जी, मेरी पहले बात हुईते हैं, आपको हाथ जोड़ के पर चोके प्रानाम और शेल्या त्याद्टी की सिष्टर को भी नमस्कार जी नमस्कार सेफ आजी, और सुबह बात कर रहे हैं, फौन ही नहीं मिलके दिया गुरु जी, इतने फौन मिला के रहे हूँ गुरु जी, मैं थोड़ा ये छोट-छोटे सवाल है, कुछ ये पूछाँ चारूं गुरु जी जी, एक तो ये है, कि नमक में नमक कौन सा अच्छा गुरु जी, ये बेले वाला नमक अच्छा है, काला नमक अच्छा है, या सफेद जो नमक आता है, ये अच्छा है, या जप्पी सवा नमक जो आता है, ये अच्छा है, एक ये सवाल है गुरु जी, एक ये है, मुट है में फरक हो गया तक नहीं अपनी कर दी एक खड़ाई लगा चुका है अपके में एक बार यूस करता हूं थोड़ा इसके बारे में बताना गुरू जी और एक गुरूजी यह है मेरी मन्नी जी है उनका थोड़ा उनकी एग ज्यादा है मेरी चासुमा जी, तो उनका थोड़ा गर्भाश्य है, बहाराग, अम्मालब वो बहार है थोड़ा, उसमें आप डॉक्टर को दिखाया है, वो कह रहा है, इनकी उमर जारा है, उपरेशन नहीं हो सकता, ठीक है, उसके लिए कुछ सुझाओ गुरुजी, थोड़ी हो कुछ सा नाम अच्छा है, जील अच्छा है, कमल अच्छा है, किजाम अच्छा है, तेरी आखों के लिए कौन सा नाम अच्छा है, अच्छा दिखिए, मीठे में गुरु बहुत बहतर है, लेकिन इसकी अगर पसंद आए, इसका स्वाद, तेलों में, हिंदुस्तान में, तेल जो है वो राई का तेल बहुत अच्छा है और किया बूछा इनो करने का तरीका पर करने का तो tout बहुत आसान तरीका है यह जो मैंने नسखा बताया था इसको लोहे की परात में यह गच्चे लोहे क्यों होना चाहिए जीसे तबा होता है उसमें भी बोले वो नुस्खा तो आपको पताई है ये शिका काई, रीटा, आउला और छोटी हड चार चीज़ों को पौडर बना लें और इसमें भी वो दें इसमें महंदी भी डाल सकते हैं असली महंदी और चाय की पत्ती थोड़ी मिला दें और ये लोहे से रियक्ट करता है और लोहे की कालक इसमें आ जाती है फिर आप अपने बालों में लगाएं बिगोकर रख दें, ज़्यादा पानी ने डाले डाई काड़ी सी रहे और वो अपने बालों में लगाकर ऐसे हर सब जगा अंदर अंदर करके ऐसे करके और छोड़ दें दो गंटे बाद आप नहालें ये औरिजिनल डाई होती है इसमें शैम्पू भी होता है जो रीठा है शैम्पू है जाग भी बनते हैं और बालों पर एक ऐसी अलग टाइप की चमक आती है पता नहीं कुछ गलती होगी होगी आपसे इस वेज़े से रग नहीं आ रहा है और क्या बताया नमक कौन सा अच्छा है पिसा हुआ या फिर कोई और नमक तो नमक है और नमक और नमक याद में बड़ा फर्क है काला नमक भी बहुत अच्छा है अगर वो रहती है आपको बदहजमी खटी ड़कार ये वगएरा तो काला नमक यूद करें और फिर डले वाला नमक हमने मुद्द तो यूद किया फिर ये कारोबार करने लगे लोग तो पिसा पसाय नमक इसका नमक और उसका नमक और यूक नमक आयडीन लोगों के लिए जरूरी है लेकिन आयडीन भी ज्यादा हो जाए तो नुकसान देता है अडियों को तो वैसे सादा नमक मैं बहुत पसंद करता हूँ आयडीन वाला बताते हैं कि बहुत अच्छा है और मदर इनलोग के लिए गर्भाश्य बाहरा गया ह हाँ उन पर जरा तवज्जद हैं और अपनी साथ से महबत करने हाले लोग यकिना बहुत अच्छे होते होंगे ये आता है गौन चिलगोजा गौन चिलगोजा बस एक चुटकी उन्हें खिलादिया करें शहद में मिला के दे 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 अगर शुगर नहीं है या किसी और चीज़ में आईसी खा लें गौन चिलगोजा एक चुटकी और एक चुटकी सोड़ा खाने का दो गिलास पानी मिला कर यह पानी पिला दिया करें, 24 गंटे बस एक बार, तो ना तो आप्रेशन करा सकते हैं, इस उमर में ना कुछ, इस से उनको फाइदा होना मुम्किन है. हापुर से है, सुनीता जी, स्वागत है आपका? मैंना माजातु. मैम, स्वागत है आपका? जी, बात हो रही है, जैहिन, स्वागत है आपका हापुर वालो. हादी, हकीम जी, नमस्ते. जैहिन. हादी, हकीम जी, नमस्ते. जी, आदा, बताईए क्या सवाल है, टी-वी की आवाज नहीं, आप फॉन पर बात करें हमसे, हमारी आवाज आपको देर चे पहुचती है, टी-वी पर. हाँ जी मेडम जी मेरे जो है खुजली हो रहा है खुजली हाँ जी और खुजली में फिर पाणी सा निकला है बहुत दाजसा बन जागा है आवाज कम करो टीवी कि कहां पर होती ही कुजली पिच्चा हो रही जी कमर सा निक्चा की बिल्कुल इससे मैं ठीक ही ठीक है अच्छे देखिए एक आता है गौन चिलगोजा याद रखें असली ने गौन चिलगोजा और एक चुटकी खा लें उसको गौन चिलगोजे को एक चमच अलसी का पाउडर के साथ एक चुटकी गौन चिलगोजा खा लें एक चुटकी याद रखें यह बहुत तेज होता है और एक चमच अलसी के पाउडर में मिला कर खा लें और यह खाने का सोड़ा एक चुटकी दो गिलास पानी में मिला कर यह पानी बाद में पी लें पूरे 24 गंटे में एक खुराक लें आपको फाइदा होना मुम्किन है हकीम साब एक दाने तो वो होते हैं जो खुजली करते रहते हैं और एक दाने जो यह बता रही हैं जिनमें पानी निकलता है तो जो दाने पानी छोड़ते हैं तो क्या उनके पानी छोड़ने से और भी दाने बनते हैं हाँ ये एक ऐसा ही रोग है कि वो फूटते हैं फिर दूसरे निकल आते हैं रुकते ही नहीं है और वहां पर अजीब सी खारिश और दासा हो जाता है ये एक फंगस की बीमारी है तो ये उसका जो मैंने बताया ये किसी भी तरहां का फंगस हो या ऐसे चाले निकलते हैं पैरो हुआ को मैं हाथों में दाने निकलते हैं वो बहुत खुझली होती है कुझालों तो टूट जाता है पी ठीक नहीं हो मत है दूसरे निकल आते तो ये आपके खुण के सफायाय किस कर देता है जब ठीक हो जाएं रोक दे और एक खुछा की बस काफी है अगर आप इस्तमाल क अगले कॉलर हैं हमारे साथ स्वागत है आपका हालो जी दिलिप जी बताईए सवाल करिये सर हमें साल बर्ष स्वाव और है था बीपी बढ़ती है इसका कोई इलाज है बीपी बढ़ती है जी क्या उमर है आपकी कब से बढ़ती है कितनी बढ़ती है अच्छा दिखें बीपी की दवा खाते रहें और उसके साथ मैं एक नसका बताता हूँ अगर आपने च्छे साथ महीने लिया तो पिर आपकी को मुकमल फाइदा मुम्किन है लेकिन वो दवा छोड़े लें वैसे तो आप कोई दिन्दगी बदवा खानी पड़ेगी लेकिन अगर आप ये नसका साथ में लें उसके तो ये भी छुट जाना चाहिए और ओ भी छुट जाना चाहिए लेकिन छह साथ महीने लगाता रहा है एक आता है कलोंजी का सिर्का लेकिन असली लेना है नकली लेंगे कोई भी दुसका जो मैं बताता हूँ फिर फायदा मुम्किन नहीं है कलोंजी का असली सिर्का लें दो च चम्मच, छोटे चाय के चम्मच इसे टी स्पून कहते हैं, वो दो गिलास पानी में मिला लें, या एक गिलास में मिला लें, छोटे चाय के चम्मच से, कलोंजी का सिर का, और एक चुटकी उसमें खाने का सोडर डाल दें, और ये रोजाना रात को एक बार पी लिया करें, सुबह को एक शाम को रात को दीरे दीरे यह आपकी तीन चार फायदे करता है कालिस्टॉल जरूरत के मताबिक कर देता है प्रट प्रेशर जितना होना चाहिए इतना लाता है ब्लॉकिज को खोलता है चर्वी को कम करता है फालिज होने से रूपता है डायप्टीज होने से करता है पेट को भी बहुत अच्छा रखता है लगातार इस्तेमाल कर सकते हैं दिल्ली से हैं मनोर्मा जी स्वागत है आपका हेलो जी मुझे अपने हट्रेन की प्रोब्लम बतानी है उन्हें केरिस्टॉल भड़ा हुआ है और उन्हें पूरे शरीर में पेन रहता है ठीक है उम्र बता दीजे उमर उनकी होईगी फॉर्टी सिक्स स्वरी फॉर्टी टू फॉर्टी टू अर देखिए मैं कहता हूं कि चालिस साल की उम्र जो है यहां से यह सब बीमारिया आना शुरू होती है कॉलिस्टॉल कुद्रती तोर पर बढ़ता है यह कोई बीमारी नहीं है चालिस साल के बाद हम सब का आपका भी मेरा भी हर किसी का कॉलिस्टॉल कुद्रती तोर पर बढ़ता है इसको पतला रखना चाहिए और फिर ये ब्रेट प्रेशर कर देता है फिर ये हार्ट ब्लॉकिज कर देता है फिर ये ब्रेन का कोई अटेक आएगा या दिल का कोई मर्जा आता है तो चालिस साल से शुरू करना चाहिए एक नुस्खा और ये आपके हजबेंड को दो नुस्खों की ज़रूत है ये कलोजी का सिर्का ले दो या तीन चमच एक गिलास पानी मिला ले और एक चुटकी खाने का सोड़ा मिला कर दिन में एक बार या दो बार दिया करें तो ये डायप्टीज नहीं होने देता हो तो कंट्रोल करता है ब्लड प्रेशर हो तो कंट्रोल करता है कॉलिस्टॉल को ये रोकता है ज़रूरत इतनी है इतना रोकता है बाकी को निकाल देता है हार्ट के लिए दिल के लिए बहुत अच्छा है blockage के लिए बड़ा मुफीद है और brain hemorrhage नहीं होने देता और पेट के लिए बहुत फाइदे बन दे दिन में एक बार या दो बार दिया करें और छ्छे साथ मेने लगा तार दे अगर आपको ये चाहिए कि वो पूरे अच्छे हो जा उनकी दवाएं भी दे लेकिन ये जरूर दे फिर ये जो दर्द है उनके उसके लिए आप गौन सिया खरी दें और आदा आदा ग्राम दो बार खाने के बार खाएं असली गौन सिया अगर मिल गया तो उनको इस रोग में भी फाइदा होना मुम्किन है